आज हम बनाने जा रहे हैं करारा करारा प्यास का पराथा अंदर से सॉफ्ट होगा लेकिन बाहर से बहुत ही करारा ये बन करता है यार होगा और इसके साथ ही चटपटा भी बनेगा तो चलिए फटा फट से हम इसे बनाना शुरू करते हैं आटा लगा लेते हैं तो सबसे पह जैसे ही सारी चीजे मिक्स हो जाएंगी हम इसमें पानी डालेंगे और आटा लगाएंगे आपको इसमें मुठी बनाकर देखने की जुरुरत नहीं है इतना ज्यादा मॉइन नहीं लगाना है सरफ दो चम्मजगी ही डालना है अच्छे से हम इसका आटा लगा लेते हैं और ज उसके बाद इसके उपर दो तीन बूंदें मैं घी की डाल रही हूँ और अच्छे से पूरे आटे पर हम लोग उसे अपलाए कर देंगे अब इसे ढग देते हैं दस पिनिट रेस्ट करने देंगे यहां पर हम फिलिंग तयार कर रहे हैं तो मैंने यहां पर दो प्याज लिये एक चमच आमचूर पाउडर खटाई के लिए और स्वात के अनुसार नमक तभी डाले जब आपको पराठे बनाने हो थोड़ा सा धनिया और एक चौथाई चमच घी डाल कर अच्छे से मिक्स करेंगे क्योंकि हम लोग अभी पराठे बना रहे हैं इसलिए हमने अभी ही नम है आठा भी अच्छे से से हो गया है तो आठे को एक से दो मिनिट के लिए अच्छे से हम लोग मसल लेंगे जैसी यह हो जाएगा आठे का जो पोशन है अब जितनी बड़े आपको पराठे बनाने हैं उस हिसाब से आपको लोई लेनी है तो मैं यहाँ पर थोड़ी बड़ अब जो हमें इसे बेलना है थोड़ा बड़ा और थोड़ा पतला बेलना है इसलिए मैंने थोड़ी जो लोई ली थी जो पेड़ा लिया था आठे का वो बड़ा लिया था क्योंकि हमें बड़ी रोटी बनानी है और थोड़ी पतली रोटी बनानी है अब इसके उपर हम थो की थी वो पूरी रोटी के ऊपर हमें अच्छे से लगा देनी है साइड आप थोड़े से छोड़ सकते हैं ताकि फिलिंग बहार ना आए बाकि पूरे पराठे पर हमने जो ये प्याज है जो फिलिंग है वो अच्छे से लगा देनी है उसके बाद सिंपली हमें इसे रोल करना है जिसे नौर्मल रोल करते हैं हम रोटी को बिल्कुल उसी तरीके से हमें इसे गोल-गोल करके बंद कर देना है थोड़ा सा संभालना है ताकि फिलिंग जो भो बाहर ना है साइड से फिलिंग अगर बाहर आ जाए तो आप उसे अंदर कर सकते हैं उसके बाद में हम इसके भी घी लगाएंगे और घी को अच्छे से spread कर देंगे यह हम इसलिए करते हैं ताकि बाहर से जो हमारा पराठा है वो एकदम करारा करारा बने तो इसे simply ऐसे fold कर देंगे जो side का है इसे इस तरीके से बंद कर देंगे pack कर देंगे हलका हलका सा हम इसे इस तरीके से press करेंगे हलके हाथों से ही हमें इसे press करना है इसके बाद इसके ऊपर मैं थोड़ा सा सूखा हुआ जो पुदीना होता है और इसके साथ ही कसूरी मेथी भी डाल रही हो थोड़ा सा सूखा आटा भी डाल देंगे और अब इसे हाथों से ही हलके हलके हाथों से इस तरीके से प्रेस करेंगे और थोड़ा थोड़ा बढ़ा करते रहेंगे किनारों से भी हम इसे अच्छे से प्रेस करते हुए बढ़ा कर देंगे हलकी हलकी फिलिंग अगर बहार आए तो घबराने की जुरत नहीं है सिखने के बाद यह बहुत अच्छी लगती है तो देखिए पराठा जो है वो हमने अपने हाथों से बेल लिया है और अब हम इसे गरम तवे पे डाल देंगे फ्लेम को हमें मीडियम पर रखना है मीडियम फ्लेम पर ही हमें पराठे को अच्छे से से शेखना है ताकि वो कमी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए तब ही तो पराठा एकदम बढ़िया करारा बनेगा और खाने में भी मज़ा आएगा अच्छे से आम इसे प्रेस करेंगे ताकि यह बढ़िया दोनों तरफ से सिख जाए दोबारा पलट देंगे और यह देखिए कितना बढ़िया यह बन दोनों तरफ हमने घी लगाया दोनों तरफ से पलट पलट के हमने पराठे को सेका है और यह देखिए बहुत ही बढ़िया यह पराठा एकदम करारा करारा बनकर तयार हुआ है तो प्यास के पराठे इसी तरीके से हमने बाकी भी तयार कर लिये हैं उपर से लगाएंगे मक् में हर जगह आपको पूरा भरा हुआ पराथा मेलेगा बहुत बढ़िया वनता है कैसी लगी है रेसिपी कॉमेंट करके जरूर से बताएगा वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में तब तक के लिए बाबाई